Hello friends, unbox service में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग जब अपना फ़िश नया घर पे लाते होंगे तो आप एक दाने का पैकेट ज़रूर लाते होंगे, लेकिन आपका फ़िश पहले ही मर जाता होगा और आपका सारा दाना बचा हुआ रह जाता होगा। दोस्तों, काफ़ी लोगों के साथ ऐसा ही होता है क्योंकि उनके नॉलेज नहीं होता है किस तरह से फ़िश को रखना होता है और कितना दाना कितनी बार देना होता है। दोस्तों, मैंने इसके लिए काफ़ी वीडियो बना के रखा है, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं, आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा। दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरा फ़िश कितने लंबे समय से मेरे साथ है और मैंने इसे कितना दाना अभी तक खिला चुका हूं। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं मेरे पास दो पैकेट दाना खाली पड़ा हुआ है और जो तीसरा पैकेट है उसमें बस थोड़ा ही दाना बचा हुआ है। दोस्तों, एक पैकेट मैंने नया एक्स्ट्रा रखा है ताकि फ़िश को जब दाना ख़त्म हो जाए तो उसको मैं आराम से दे सकूं, क्योंकि कभी-कभी मार्केट में दाना नहीं मिल पाता है। जिस कंपनी का आप ढूंढते हैं उस टाइम उस नहीं मिल पाता है, जिससे कि फ़िश को प्रॉब्लम बाद में हो सकता है। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं समय के साथ पैकेट भी चेंज हो गया है। इसका देखिए अब काफ़ी डिज़ाइन चेंज हो गया है, काफ़ी तरह के मतलब चेंजेज आए हैं, आप इसको देख सकते हैं। इसी तरह का दाना आप खरीद सकते हैं और भी काफ़ी कंपनी के दाना आते हैं, आप उसको भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन आप सही टाइम में दाना दें और सही अमाउंट में दाना दें, जिससे कि फ़िश आपका ग्रो करे और लंबे लाइफ जिए। चलिए, इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.